चेहरे क्रीम पाउडर से नहीं, चेहरे क्रीम पाउडर से नहीं बल्कि काबिलियत से चमकते हैं। हाँ जी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने चैनल deepu classes में। और जैसे कि आज तारीख है 8 अगस्त, तो हम लेकर आए हैं आपके लिए 8 अगस्त का इम्पोर्टेंट करंट अफेयर का सेशन। तो इस सेशन में हम टॉप 10 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लिए जाएंगे। इस सेशन में जो आगामी आपका कोई भी वनडे एग्जाम होगा तो उसके लिए आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और आज का सेशन अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस सेशन को अपने और दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ सकें। और साथ ही साथ कल से आपके UPPET अगर कहा जाए UP PET, तो जो आपका पैट होना है, जिसको सिर्फ और सिर्फ अभी 15 से 10 या 12 दिन बचे हैं जिसको, तो उसकी धुआंधार क्लासेस या फिर कहा जाए महासंग्राम या महासीरीज चलेंगी, तो उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, खुद का आकलन कर सकते हैं कि कितना क्या आपको आता है और कितना आपको जानने की आवश्यकता है। ठीक है, तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अब आप अपना आज का सेशन। तो क्वेश्चन नंबर 1 आप लोगों के सामने ही रहा। टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारतीय रेसलर बजरंग पुनिया, और बजरंग पुनिया की अगर बात करें तो यही वो थे जिन्होंने राष्ट्रीय ध्वज वाहक भी थे हमारे भारत के ओलंपिक में। तो बजरंग पुनिया ने कौन सा पदक जीता है तो बताना है। तो हाल ही में बजरंग पुनिया ने कांस्य पदक जीता है, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया ने पुरुष के 65 किलोग्राम फ्री स्टाइल में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ओलंपिक में बजरंग का यह पहला मेडल है। ब्रॉन्ज मेडल मैच में बजरंग ने कजाकिस्तान के पहलवान, अगर कहा जाए किसको हराया है तो डाउलेट नियाज बेकोव को हराया है, और कितने से हराया है? 8-0 से। ठीक है, बजरंग पुनिया ने टोक्यो ओलंपिक में भारत का छठा पदक दिलाया है। अन्य 5 मेडल जो जिसने दिलाए हैं उसके बारे में यहाँ पर समझ लेते हैं। तो सबसे पहला अगर कहा जाए टोक्यो ओलंपिक 2020 का पहला पदक किसके नाम पे है? मीराबाई चानू के नाम, जो कि इन्हें सिल्वर मेडल मिला था। दूसरा पदक PV Sindhu को मिला है जो कि कांस्य पदक है। तीसरा लवलीन बोरगोहन जिन्होंने कांस्य पदक जीता है। चौथा पदक भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जीता है जो कि कौन सा है? कांस्य का। और पांचवा पदक रवि कुमार दहिया ने है जो कि टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीता है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिएगा, कौन सी स्पेस एजेंसी अवलोकन ग्रह EOS-3 जो कि अर्थ ऑर्बिटल सैटेलाइट है, EOS का मतलब, को लॉन्च करेगी? तो ए इसरो करेगी। और इसरो हमारा क्या है? भारत का अंतरिक्ष अनुसंधान है। देखिएगा, तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो 12 अगस्त को एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च करेगी। यह उपग्रह EOS-3 जिसका नाम है GSLV मतलब global satellite launch vehicle F-10 की 14वीं उड़ान में ले जाएगा, जो एक उपग्रह को भूतुल्यकालिक कक्षा में स्थापित करेगा। एक उपकरण करेगा क्या? तो यह अत्याधुनिक उपकरण प्राकृतिक आपदाओं जैसे कि बाढ़ और चक्रवात, जल निकायों की निगरानी, फसलों, वनस्पति की स्थिति, वन आवरण परिवर्तन आदि की वास्तविक समय की निगरानी में सक्षम करेगा। मतलब जैसे कि कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उसको ये बता देगा बिना किसी डिले के। इसरो की यहाँ पे बात हुई है तो इसरो के इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। तो इसरो एक स्पेस एजेंसी है जो कि कहाँ की है? भारत की है। इसका पूरा नाम इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, हिंदी में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसका मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। स्थापना 15 अगस्त 1969 में हुई। स्थापक विक्रम साराभाई। अध्यक्ष की बात की जाए तो के सिवन, और इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? विक्रम साराभाई। इसी के नाम पे विक्रम साराभाई का जो वो है वो बना है। इसरो के सूर्य अध्ययन मिशन का नाम क्या है? तो आदित्य ली है, L1 या आदित्य L1। अंतरिक्ष के यहाँ पर कहा जाए भारत के अंतरिक्ष का पितामह किसको माना जाता है? तो विक्रम साराभाई, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत ने 104 उपग्रहों अपने सबसे अधिकतम उपग्रह का रिकॉर्ड को किस रॉकेट से भेजा था? तो भारत ने रिकॉर्ड कायम किया है, 104 उपग्रह भेजे गए थे। तो जिस रॉकेट से भेजे गए थे उसका नाम था PSLV C37। ISRO के मंगल मिशन जिसे 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था, इसका नाम क्या था? तो इसका नाम था मॉम, मार्स ऑर्बिटल मिशन। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत और जापान के चंद्र मिशन का नाम क्या है? तो ल्यूपेक्स है, भारत और जापान के चंद्र मिशन का नाम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अखिलेश मिश्रा को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो ये आयरलैंड के राजदूत के रूप में नियुक्त हुए हैं। इनके बारे में पढ़ते हैं। तो अगर आयरलैंड की यहाँ पे बात हुई तो आयरलैंड यूरोप महाद्वीप में स्थित है, राजधानी डबलिन हो जाएगी। करेंसी बात करें आयरलैंड की तो यूरो है। राष्ट्रपति माइकल डी हिगिंस है। प्रधानमंत्री की बात की जाए तो माइकल मार्टिन है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये देखिए, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया गया? तो प्रतिवर्ष भारत में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 7 अगस्त को मनाया जाता है। इसके बारे में पढ़ते हैं। तो प्रतिवर्ष 7 अगस्त को देश में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य अगर कहा जाए तो हथकरघा उद्योग और देश के सामाजिक आर्थिक योगदान में इसके महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। हथकरघा को बढ़ावा देना व बुनकरों की आय को बढ़ाना भी इसका एक अन्य लक्ष्य हो जाएगा। 7 अगस्त 2021 को 7वां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया। पिछले अगर करंट अफेयर का रिवीजन किया जाए तो कौन से दिन कौन सा दिवस मनाया जाता है या क्या किसकी थीम है, ये भी यहाँ से आप देख सकते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक मुक्त दिवस या बैग मुक्त दिवस 3 जुलाई को, विश्व जूनोसिस दिवस 6 जुलाई को, अंतर्राष्ट्रीय चॉकलेट दिवस 7 जुलाई को मनाया जाता है। राष्ट्रीय मत्स्य यानी कि मछली किसान दिवस 10 जुलाई को मनाया जाता है और विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
तो मक्कलाई थेड़ी मारुथुम्बम नामक स्वास्थ्य योजना किस राज्य की सरकार ने शुरुआत की है? तो नाम देखिएगा, बिल्कुल साउथ जैसा लग रहा है, मक्कलाई थेड़ी मारुथुम्बम। तो ये तमिलनाडु में स्टार्ट हुई है। तमिलनाडु की राज्य सरकार ने यह स्वास्थ्य योजना मतलब अपने राज्य में चालू की है। इसके बारे में पढ़ते हैं। तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम.के. स्टालिन ने राज्य में मक्कलाई थेड़ी मारुथुम्बम नामक स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत 45 वर्ष से ऊपर के व्यक्तियों की तथा दिव्यांगजनों की नियमित जांच डोर टू डोर, मतलब कहा जाए घर से घर तक के माध्यम से कराई जाएगी। उन्हें सभी प्रकार की चिकित्सा घर पर ही प्रदान की जाएगी। यहाँ पे कहीं भी ये लिखित नहीं है कि उन्हें पर निःशुल्क की जाएगी, लेकिन बस इतना है कि उनकी जांच डोर टू डोर की जाएगी और साथ ही साथ उनकी जितनी भी प्रकार की अगर चिकित्सा होगी या कुछ भी दवा वगैरह तो घर पे भेजी जाएंगी। ठीक है। तमिलनाडु सरकार ने गैर संचारी रोगों के इलाज के लिए मरीजों को अस्पतालों में जाने की आवश्यकता को समाप्त करने के उद्देश्य से इस डोर स्टेप हेल्थ केयर योजना, जिसका नाम है मक्कलाई थेडु मारुथुम्बम, की शुरुआत की है। इस महत्वाकांक्षी योजना का लक्ष्य राज्य के 50 हेल्थ कवरेज ब्लॉकों में 1172, यानी कि कहा जाए 1172 health sub centre, 189 primary health centre, मतलब जिसे कहते हैं PSC, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र आपका, और 50 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर लॉन्च करना है। ठीक है, कहीं पे भी ये जिक्र नहीं है कि निःशुल्क किया जाएगा। ठीक है, तमिलनाडु राज्य की सरकार की अगर बात की जाए तो टॉप 5 योजना जो है उनके बारे में देखते हैं। तो कुरुवाई खेती सब्सिडी योजना तमिलनाडु की है। तमिलनाडु के किस मंदिर में तमिल अर्चना योजना का शुभारंभ किया है? तो ये कपालेश्वर में किया गया है। स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना तमिलनाडु में, मुफ्त इंटरनेट योजना तमिलनाडु में और निःशुल्क मांस वितरण योजना तमिलनाडु, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है, याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो किस देश ने अपने सभी समुद्री राष्ट्रीय उद्यानों से मूंगे यानी कि कोरल को नुकसान पहुंचाने वाले रसायनों से युक्त सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो ये थाईलैंड की देश, मतलब थाईलैंड देश ने किया है। इसके बारे में पढ़ते हैं। तो कोरल रीफ के बारे में पहले समझिएगा, ठीक है, जो कोरल जिसके कारण है ना मूंगे जिसके कारण खराब हो रही है, तो ये समझिएगा। तो कोरल रीफ क्या है? यह एक पानी के नीचे की पारिस्थितिकी तंत्र है, कहा जाए अंडर वाटर इकोसिस्टम है, जिसे विशेषता रीफ बिल्डिंग कोरल है। यह चट्टानें कोरल पॉलिप्स की कॉलोनियों द्वारा बनाई जाती हैं। अधिकांश चट्टानें पथरीली मूंगे से बनी होती हैं। थाईलैंड ने अपने सभी समुद्री राष्ट्रीय उद्यानों, जिसको कहते हैं मरीन नेशनल पार्क, से मूंगे मतलब कोरल को नुकसान पहुंचाने वाले, तो एक प्रकार का क्या है, मतलब चट्टान है, जो अधिकांश चट्टानें पथरीले हैं, मूंगों से बनी रहती हैं, ठीक है, तो मूंगों को नुकसान पहुंचाने वाले रसायनों से युक्त सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। पर्यटकों द्वारा उपयोग किए जाने में सेल्फ प्रोटेक्शन अगर कहा जाए, द्वीप राष्ट्र में धीमी गति से बढ़ने वाले मूंगों को नुकसान पहुंचाया जाते हैं। मतलब होता क्या है, देखो जैसे कि मान लो कोई द्वीप रहता है, तो द्वीप के अगल बगल आपके क्या रहता है, यहाँ पे समुद्र है, यहाँ पे आपका तट हो जाएगा, और तट पे क्या बनाए जाते हैं, बहुत सारी मतलब छोटे छोटे पर्यटक स्थल बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे लोग क्या करते हैं, सन बाथ लेते हैं। सन बाथ का मतलब क्या है, बढ़िया लेटे रहेंगे आराम से, वो सन स्क्रीन लगाए और यहीं पे अपना नहाएंगे। तो उससे क्या होता है, जो इनकी सनस्क्रीन का जो रसायन है वो अपने सागर में जाता है और जिससे वहाँ के ये जो कहा जाए चट्टानें जो पथरीले मूंगे हैं ये सब वहाँ से उसको इफेक्ट कर रही हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो भारत की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन और पुणे की पहली मेट्रो का निर्माण कौन सा देश कर रहा है? तो ये कर रहा है हमारा इटली। इसके बारे में देखते हैं, एक मिनट रुकिए जरा, चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट देखिए इसके, इस ट्रेन का निर्माण पहली बार एल्यूमिनियम से किया जा रहा है, ठीक है, इसलिए फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पश्चिम बंगाल स्थित टीटागढ़ बैगस इस मेट्रो का निर्माण करेगी। तो कौन करेगी? तो पश्चिम बंगाल की टीटागढ़ बैगस। इटली के बारे में अगर बात हुई है कि वो इसका निर्माण कर रही है या करवा रही है, तो इसका देखिएगा, इटली यूरोप महाद्वीप में स्थित है। इटली की राजधानी रोम हो जाएगी, करेंसी यूरो। इटली के प्रधानमंत्री मारिया द्रागी हैं। इटली के राष्ट्रपति सर्जियो मैतरले हैं, मैतरला। विश्व खाद्य कार्यक्रम WFP का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये रोम में ही है, इटली के। इटली की सबसे लंबी नदी का क्या नाम है? पो नदी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो भारत केसरी कुश्ती दंगल, अगर कहा जाए सिर्फ केसरी शब्द किससे संबंधित है तो कुश्ती से है, और कहा जाए भारत केसरी कुश्ती दंगल 2021 का खिताब किसने जीता है? तो लवांशु शर्मा जी ने जीता है। इनके बारे में देखिएगा। तो भारतीय पहलवान लवांशु शर्मा ने तमिलनाडु में आयोजित, कहाँ पे हुआ था ये? तो तमिलनाडु में कबड्डी आयोजित हुई थी। तो तमिलनाडु में आयोजित भारत केसरी कुश्ती दंगल 2021 का खिताब अपने नाम कर लिया है। उत्तराखंड के गठन के 20 साल बाद लवांशु ने सूखे को तोड़ दिया है। तो मतलब सूखा मतलब क्या कि 20 साल तक कोई भी नहीं जीता था, तो लवांशु ने सूखे को तोड़ दिया है और राज्य के लिए भारत केसरी का खिताब जीता है। तो इस हिसाब से कहा जाए तो लवांशु जी कहाँ के? लवांशु हमारे उत्तराखंड के, और मैच कहाँ पे हुआ? तमिलनाडु में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, US agency for international development, जिसका पूरा संक्षिप्त नाम हो जाएगा USAID, ने किस भारतीय मूल की महिला को अपना मिशन निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो मिशन डायरेक्टर कौन बने हैं इसके, किसके? USAID के। तो ये बनी है बीना रेड्डी। तो USAID की यहाँ पे बात हुई है तो USAID के बारे में समझ लीजिए, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा United States Agency for International Development. स्थापना 3 नवंबर 1961 में हुई। मुख्यालय वाशिंगटन DC America में है। अध्यक्ष की बात की जाए तो सामंथा पावर है। और आज का लास्ट क्वेश्चन, पद्मा सचदेव का निधन हो गया है, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो एक कवित्री है, मतलब थी। अब इनके बारे में देखिएगा तो पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित डोगरी भाषा की पहली आधुनिक कवित्री जिनका नाम है पद्मा सचदेव का 81 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। कहा जाए इन्हें पद्मश्री कब मिला था? तो 2001 में इन्हें पद्मश्री मिला था और वर्ष 1971 में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ठीक है।
तो ये थे हमारे 10 क्वेश्चन। अब इन्हीं 10 क्वेश्चन का रिवीजन कर लेते हैं। तो टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारतीय रेसलर बजरंग पुनिया ने कौन सा पदक जीता है? तो ये कांस्य पदक जीता है। कौन सी स्पेस एजेंसी अवलोकन उपग्रह EOS-3 अर्थ ऑर्बिटल सैटेलाइट को लॉन्च करेगी? तो ये इसरो करेगी। इससे क्या रहेगा? मौसम संबंधित जानकारियाँ मिलेंगी, जलवायु परिवर्तन संबंधित खेती के लिए। अखिलेश मिश्रा को किस देश के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया है? तो आयरलैंड के हो जाएंगे। याद कर सकते हैं, आ से अखिलेश, आ से आयरलैंड। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस प्रतिवर्ष 7 अगस्त को मनाया जाता है। मक्कलाई थेड़ी मारुथुम्बम नामक स्वास्थ्य योजना मतलब तमिलनाडु में आरंभ हुई है। डोर टू डोर मतलब सभी का इलाज करेगी, जिसको जो भी चिकित्सा चाहिए डोर टू डोर मिलेगी, लेकिन यहाँ पे कोई भी ऐसा जिक्र नहीं है कि उनको निःशुल्क मिलेगा ये सब। किस देश ने अपने सभी समुद्री राष्ट्रीय उद्यानों से मूंगे मतलब जिसको कुरल कहते हैं को नुकसान पहुंचाने वाले रसायनों से युक्त सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो थाईलैंड ने लगाया है। भारत की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम की है। और पुणे की पहली मेट्रो का निर्माण कौन सा देश कर रहा है? तो इटली कर रही है। किसकी सहायता से? तो पश्चिम बंगाल की कंपनी से। भारत केसरी कुश्ती दंगल 2021 का खिताब किसने जीता? तो लवांशु शर्मा। और लवांशु शर्मा कहाँ के हैं? हमारे उत्तराखंड के हैं। US agency for international development ने किस भारतीय मूल की महिला को अपना मिशन निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो बीना रेड्डी को। और आज का लास्ट क्वेश्चन, पद्मा सचदेव का निधन हो गया है, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो ये कवयित्री थी। इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है, पद्मश्री भी मिल चुका है। ठीक है, तो ये था हमारा आज का करंट सेशन। अगर सेशन पसंद आए तो प्लीज़ सेशन को लाइक करें, एक प्यारा सा कमेंट करें, दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है, ताकि मैक्सिमम व्यू हम पा सकें और यही आपके व्यू हमें अगली वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करते हैं। तो ऐसे ही हंसते रहें, पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।